Triangle theory of learning जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा विषय है और Triangle theory ऑफ लर्निंग में मैं आज गुरु और शिष्य दोनों के नज़रिए आप तक पहुंचाना चाहूँगा। ज़्यादातर तो ये होता है कि गुरु हम हम खुद चुनते हैं और चुनना भी चाहिए, क्योंकि आप जिनसे इंस्पायर हो, आप जिनसे ज्ञान प्राप्ति कर रहे हो, वो गुरु को परम होना चाहिए और श्रेष्ठ होना चाहिए। आप उसे गुरु को चुनते वक्त आप कि, किन बातों का ध्यान दें। मैं तो सिर्फ ये कहूँगा कि गुरु जो पैशनेट है, जुनूनी है, वो गुरु होना चाहिए। गुरु वो अच्छा जो सहजता से समझा सके, गुरु वो अच्छा जो हमारे दिनचर्या से उदाहरण लेकर हमें समझा सके, तो सबसे अच्छा गुरु वही है। मगर गुरु चुनने का सबका अपना अपना क्राइटेरिया है, लेकिन शिष्य को क्या करना चाहिए मैं आज उस पर भी ध्यान दिलाऊंगा आपको। मेरी जो Triangle theory ऑफ लर्निंग है वो गुरु और शिष्य दोनों को लेकर है। तो गुरु को चुनते वक्त आप एक शिष्य शिष्य ने क्या करना चाहिए, उन, उन्होंने अपने आप को सबमिट करना चाहिए, पूरा सब पूरा अपने आप को गुरु के हवाले कर देना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए पूरे तन मन धन से कि ये मेरे गुरु हैं और इनसे अच्छा कोई नहीं है। अगर आप कंपैरेटिव स्टेट पे जाएंगे तो कभी भी आप लर्न नहीं कर पाएंगे। और तीसरा, फेथ रखिए, बिलीफ रखिए। बिलीफ सिस्टम पर चलता है पूरा हमारा मनुष्य का जो जीवन होता है, ह्यूमन बीइंग का एग्जिस्टेंस बहुत बड़ा बिलीफ सिस्टम पे रहता है कि आप क्या बिलीव करते हैं और आप उसे कैसे बिहेवियर पे लाते हैं। बिहेवियर हमारा डिसाइड करता है बिलीफ सिस्टम, और बिलीफ सिस्टम वाइस वर्सा है। तो बिलीफ सिस्टम वैल्यू सिस्टम से आता है। तो वैल्यू क्या रखते हैं आप, वो वैल्यू आपको दर्शाना है अपने गुरु के प्रति। तो पहले सबसे पहले सबमिट कर लीजिए अपने आप को गुरु के लिए, एक्सेप्ट कर लीजिए कि वो गुरु हैं, वो एकमात्र गुरु है। फिर वो आप किसी भी टॉपिक पे ले सकते हैं। तीसरा, बिलीफ सिस्टम रखिए जो आपके वैल्यू सिस्टम से आ रहा है। ये गुरु के लिए हो गया। अब गुरु हमेशा शिष्य से तीन बातों का ध्यान देने के लिए कहते हैं, और वो तीन बातें ऐसी है। देखिए, मैं गुरु के विषय में भी आपको triangle learning of submission, acceptance and belief बता रहा हूँ, और शिष्य को क्या करना चाहिए मैं वो भी बता रहा हूँ आपको। वो भी triangle theory of learn, unlearn and relearn है। एक गुरु यदि अपने शिष्य से कहता है, एक एक टीचर अपने डिसाइपल से कहता है to learn, but to learn second thing you should do is unlearn, and if it if in case if you are unlearning and you are still not able to get it, then relearn. तो ये गुरु अपने शिष्य से हमेशा कहता है। आइए दोस्तों, मैं आपको वेद की तरफ लेके जा, जाना चाहता हूँ। वेद हमारा क्या कहता है और लर्निंग किस तरह से होनी चाहिए, वो गुरु के लिए भी उतने ही मायने रखती है जितने शिष्य के लिए। तो आज मैं जो गुरु और शिष्य ये दोनों को एक धागे में, एक सूत्र में बांधने जा रहा हूँ, वो वेद की एक बहुत अच्छी लेख है, वेद का एक बहुत अच्छा पर्याय है, और वो पर्याय, वो लेसन, वो कॉरलरी वो एक थियरम है और वो मैं आप तक सब तक पहुंचाना चाहता हूँ। एक सरलता से कोशिश करूँगा कि मैं जितना सरल हो जाऊँ उतना अच्छा, क्योंकि ये सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। Triangle theory ऑफ लर्निंग में गुरु शिष्य ये अगर कुछ देखते हैं और एक एनालॉजी बनाते हैं, एक रेफरेंस बनाते हैं, तो वो क्या होना चाहिए वो मैं आप तक आज इस महत्व टॉपिक में लेके आ रहा हूँ और आप तक पहुँचा रहा हूँ। ध्यान से सुनिएगा कि वेद कहता है हमारा कि पाँच चीज़ें होती है जो सीखने योग्य होती है और सीखा जाए तो कैसे, तो वो मैं पाँच आपको आज आज के युग में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला जो है वो है काक चेष्टा। काक यानी कौवा, और कौवा जिस तरह की चेष्टा करता है वैसा एक लर्नर ने करना चाहिए, वैसा एक शिष्य ने करना चाहिए। काक चेष्टा यानी कितने आपने कौवों को देखा होगा, वैसे ही आज के दौर पे कौवे बहुत कम नज़र आते हैं, वो ऑलमोस्ट ऑब्सोलीट हो, होने के कगार पर है। जी हाँ, सिर्फ जंगल में ही हमें दिखाई देते हैं। यदि श्राद्ध का टाइम हो तो हम देख देख पाते नहीं हैं बिल्कुल आज के दौर पे, लेकिन कभी किसी ने कौवे को देखा होगा तो गौर करने वाली बात है कि कौवा कभी भी एक जगह पे ज़्यादा देर नहीं रहता है, उसकी आँखें चारों तरफ नाचती है। कौवा जहाँ भी बैठता है आपने देखा होगा कि उसके पंजे हमेशा 360 डिग्री चलते रहते हैं, बहुत चपल होता है, उसकी नज़र चारों तरफ होती है और वो देखता है कि उसको खाने के लिए कहाँ मिल रहा है, उसको डर कहाँ पर है, और वो एक जगह पर ज़्यादा नहीं बैठता और बड़ा विचलित प्राणी होता है, बहुत ही मुस्तैद होता है, एक जगह नहीं रहता है, हमेशा फ्लाई करते हुए चारों तरफ घूमता रहता है। तो चेष्टा अगर आपकी हो सीखने की तो आपकी कौवे जैसी होनी चाहिए, ये पहला। दूसरा, बकू ध्यानम। बकू यानी बगुला, आपने देखा होगा बगुला एक पक्षी है। जैसे मैंने कौवे एक पक्षी के बारे में कहा, वैसे बगुला के बारे में कहूँगा कि बगुला पानी में जब बैठता है तो एकांत और इतना फोकस, ध्यान इतना ज़्यादा लगाता है, कंसंट्रेशन इतना ज़्यादा होता है कि वो घंटों तक मछली का शिकार किए बगैर वहाँ से हटता नहीं है। उसके पाँव पानी के नीचे होते हैं, बंधे होते हैं, स्तब्ध होते हैं और वो किसी किसी भी हलचल से कभी दूर नहीं भागता, विचलित नहीं होता, अपने पाँव को जमा कर रखता है, अपनी आँखों को गड़ा कर रखता है शिकार पर और कंसंट्रेट करके उन मछलियों का शिकार करता है। तो शिष्य यदि कुछ सीखे तो बगु बकु ध्यानम, ये वो शब्द है जो बगुले से आता है, उसके कंसंट्रेशन से आता है, उसके how to catch a prey, ये पूरे प्रोसेस से आता है। तो बकु ध्यानम ये दूसरा हो गया। तीसरा, शवंग नेत्र। हम सबको मालूम है कि हमारे बीच में एक पेट एनिमल रहता है जो कि बहुत ज़्यादा लॉयल रहता है और वो एक ही जानवर है जो हमारे बीच रहता है और वो है कुत्ता। जी हाँ, डॉग्स। डॉग्स आर लॉयल, वो लॉयल होते हैं। एट द सेम टाइम यदि आपने कुत्तों को देखा होगा, जिस तरह से वो अपनी निद्रा ले रहे होते हैं, जैसे वो सोते हैं, तो जितनी जैसे ही कोई आहट हो या फिर कोई डिस्टर्बेंस हो या कोई आवाज़ हो, तो जितनी चपलता से वो अपने नींद से बाहर आते हैं, ये सिर्फ इस संदर्भ में यही मायने रखता है। एक कुत्ते का सोना जिस तरह से होता है, वो जितने जल्दी जाग जाता है एक आहट से, ये जो शवांग नेत्र होता है, यानी आप सो रहे हैं, जितने जल्दी आप जाग सकते हैं तो जाग जाइए। शिष्य के, के लिए ये एक सीख ये होती है कि आप अगर सोएँ भी और अगर आप ऑफ हो जाएं, ऑफलाइन हो जाएं आज की भाषा में, तो आप ऑनलाइन कितने जल्दी आते हैं, वो आप कुत्ते की निद्रा यानी उसकी नींद कैसी होती है उतनी चपलता से आपको रहना है, उतनी वैसे ही आपको सीखना है। ऑन एंड ऑफ जो कहते हैं ना, जोन आउट या जोन इन जो बोलते हैं हम, उसका मतलब ये होता है कि हम बहुत बार जोन आउट हो जाते हैं, हम अपने आप में नहीं रहते हैं, अपने मूड में नहीं रहते, अपने कंसंट्रेशन में नहीं रहते। तो हमें सीखना ये हो है कि जिस तरह से कुत्ता अपने नींद से बाहर आ जाता है, जितनी चपलता से वो आ, और सोता भी है तो वो जागा होता है, तो वैसा आपको अपने आप को बिल्ड करना होता है। एक शिष्य के लिए ये शवांग नेत्र, ये उदाहरण। चौथा, अल्पहारी। जी हाँ, अल्पहारी का मतलब होता है कि आप स्टमक हंड्रेड परसेंट अगर स्टमक है तो ऐसा कहते भी है कि आपको सेवेंटी फाइव परसेंट ही खाना चाहिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको नेसेसरी असेंशियल गैस्ट्रिक जूसेस और पानी के लिए छोड़ना चाहिए। पानी भी आपको आधे घंटे बाद पीना चाहिए। ये एक एक शारीरिक क्रिया है जो आप समझे तो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि मेटाबॉलिज्म, आपकी पाचन की जो क्रिया है, पाचन क्रिया है, इस पर निर्भर होती है। तो अल्पहारी होना ये हमें नेचुरली सीखते आना चाहिए कि आप ज्ञान जब भी प्राप्त करें तो एक शिष्य ने ये करना चाहिए कि अल्पहारी हो। वो हमेशा अगर अल्पहारी होगा, सेवेंटी फाइव परसेंट ही है वो खाया होगा और ट्वेंटी फाइव परसेंट वो छोड़ देगा, तो जितनी उसकी भूख है उससे सेवेंटी फाइव परसेंट, मेरा मतलब ये है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा खा के बैठे तो आपका दिमाग शून्य हो जाता है। जितनी भी शरीर की जो रक्त रक्तचाप जिसे कहते हैं हम, ब्लड फ्लो होता है, वो पूरा पूरा डाइजेशन पे चला जाता है। तो हमारा माइंड की तरफ में ब्लड फ्लो नहीं रहेगा तो कंसंट्रेशन कैसे आएगा। अल्पहारी से सीधा सीधा ताल्लुक मेरा उससे भी है। आखिरी का पांचवा वो है गृह त्यागी। गृह त्यागी ये पांचवा संदर्भ है जो कहते हैं कि हम लोग, हम बड़े टेरिटोरियल हो जाते हैं। मैंने कहीं अपने लेक्चर में भी बताया है, ये टॉपिक डिस्कस किया है कि हम बड़े टेरिटोरियल होते हैं। ह्यूमंस आर टेरिटोरियल, एक ब्लॉग भी लिखा था मैंने। ह्यूमंस आर टेरिटोरियल का मतलब ये होता है कि हम अपनी टेरिटरी को छोड़ के बाहर बड़े बड़े मतलब मेंटल हमारी क्या कहते हैं, मानसिकता नहीं बनती, हम लोग ट्यून्ड नहीं रहते हैं कि हमारे अपनी जगह को छोड़ के बाहर की जगह पे जाकर काम करें। जबकि आप देख सकते हैं कि गौतम बुद्ध अपने राज्य से को छोड़कर जब वो भ्रमण करने लगे तो जंगल गए, जंगल में उन्होंने बहुत सारी दीक्षा ली, अपने आप को ढाला इस मुकाम पर कि वो जब जान गए हैं कि वास्तविकता क्या है, जीना किस किसे कहते हैं, और वो तमाम जितने भी ज्ञान को वो लेकर तत्पर चलते रह चलते चले गए, चाइना गए, जापान गए। आज वो सोचिए एक छोटा सा एक साधारण सा मनुष्य बड़ा कैसे हो जाता है अपनी एक सोच से, अपनी ध्यान से, अपने ज्ञान से। वो पूरे चाइना और जापान को बौद्ध धर्म को अपनाने में बड़े सहजता से लोगों ने अपनाया है। तो आज के संदर्भ में वो गृह त्यागी थे, अपने घर को, गृह को छोड़कर वो बाहर निकले थे, इसलिए महान बने थे। तो एक शिष्य के संदर्भ में भी ऐसा है कि वो रीलोकेशन, आज के डेट में यदि मैं इंटरव्यू लेता हूँ तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मैं देखता हूँ कि they are averse to relocation. Why? आप बाहर जाएंगे तभी तो आप अपने आप को पहचान पाएंगे, आप बाहर जाएंगे तभी तो आप परिस्थिति, नए परिस्थिति को जानकर अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर पाएंगे। आप बाहर जाएंगे तभी तो आपको कुछ ज़्यादा मिलेगा, वरना घर में बैठ के, अपने टेरिटरी में बैठ के, अपने ही शहर में बैठ के आप क्या प्राप्त कर रहे हैं? जाइए, जितना बाहर जाएंगे, जितना लोगों से मिलेंगे, वो आपकी पर्सनालिटी डेवलप कर रहे हैं, तो फ़ायदा किसका है? आपका है। तो आज के संदर्भ में मैं ये पांच चीज़ जो डायरेक्ट वेद से आती है, गौतम बुद्ध इतने बड़े उदाहरण थे जिन्होंने काक चेष्टा की, बकु ध्यानम किया, शवंग नेत्र रखा और शवंग निद्रा रखा, अल्पहारी रहें, बहुत बार वो भूखे रहें और गृह गृह त्यागी रहें, इस वजह से वो महान बने हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे उदाहरण हैं, मगर मैं सिर्फ एक उदाहरण से आपका आपका ध्यान आकर्षित करना चाह रहा हूँ इन पांच चीज़ों से जो गुरु और शिष्य को एक तार में जोड़ते हैं। तो मेरी आज की Triangle theory ऑफ लर्निंग, जहां गुरु और शिष्य को दोनों को एक नज़र से देखती है, वो यही है कि ये पांच चीज़ों का अगर आपने पालन किया तो आप अच्छे शिष्य बन पाएंगे और अच्छा शिष्य ही अच्छा गुरु बनता है। उम्मीद करता हूँ कि आज आपको बहुत सारी चीज़ों का खुलासा हुआ होगा, स्पेशली लर्निंग के स्टेज पे। तो आप ज्ञान लेते रहें, इस धारा में लेते रहें कि आप बड़े खुले विचार से अपने आप को डेवलप कर पाएँ। धन्यवाद।